हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप एक Csc VLE हैं तो आप सभी Csc VLE के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आई है Csc में। मतलब जो है डिजिटल सेवा पोर्टल में एक नई सर्विस को लॉन्च किया गया है, जिसके माध्यम से अगर VLE यहाँ पर registration करते हैं इस सर्विस में लोगों का, तो यहाँ पर VLE को जो है पचास रुपये प्रति registration का कमीशन जो है Csc की तरफ से दिया जाएगा। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस नई सर्विस के बारे में कंप्लीटली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूं। कौन सी वो सर्विस है, किन लोगों का आपको यहां पर registration करना है और registration करने का जो प्रोसेस है वो प्रोसेस क्या रहेगा। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए। इसी तरह का कंटेंट आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जिस सर्विस के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें कि VLE को पचास रुपए प्रति registration का कमीशन दिया जाएगा, उस वाली सर्विस में आने के लिए सबसे पहले आपको जो है अपना डिजिटल सेवा पोर्टल जो है लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक सर्विसेज का ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके पास जितनी भी आपके डिजिटल सेवा पोर्टल में सर्विसेज है, सारी की सारी सर्विसेज आपको दिखाई जाएगी। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सर्च का, तो आपको यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है सर्च करना है न्यू। तो जैसे ही आप यहाँ पर लिखेंगे न्यू, तो यहाँ पर जितनी भी सारी नई सर्विस है जो कि Csc में लाइव की गई है, वो सारी की सारी सर्विस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पर हम जिस सर्विस के बारे में बात करने वाले हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं LPG new connection and update. तो दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है एलपीजी का जो नया कनेक्शन है उसके लिए एक सर्विस को लॉन्च किया गया है। तो यहां पर आपको सिंपली करना क्या है, क्लिक here वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक here वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर नया क्या है वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है ना। तो, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर डिजिटल सेवा कनेक्ट के साथ में क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपको जो है VLE की कंप्लीटली इंफॉर्मेशन दिखाई देगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका CSC ID, user type, email ID, ठीक है ना, और यहाँ पर आपका लास्ट एक्टिव। तो आपको सिंपली प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि आप जो है एलपीजी सर्विस में अगर लोगों का लीड डालना चाहते हैं तो वो आप यहां से डाल सकते थे। जैसे कि आपको एलपीजी का बुकिंग करना है वो तो वो आप जो है एलपीजी रिफिल रिक्वेस्ट इस के माध्यम से कर सकते थे। यहां पर एलपीजी डिस्ट्रीब्यूशन का आप यहां पर काम ले सकते थे। तो यहीं पर दोस्तों अभी आपको जो है एक नई सर्विस देखने के लिए मिलेगी, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं एचपीसीएल, ठीक है ना, एचपीसीएल न्यू कनेक्शन। मतलब दोस्तों यहां पर जितने भी सारे ऐसे कैंडिडेट है, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत जो है हितग्राही को जो है फ्री में गैस टंकी प्रोवाइड की जाती है, ठीक है ना। तो अब जो है आप Csc सेंटर के माध्यम से इस वाली सर्विस में लोगों का registration कर पाएंगे। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत अगर किसी भी कस्टमर का आपको registration करना है, इनको कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का अभी तक बेनिफिट नहीं मिला है और वो जो है इस क्राइटेरिया में आते हैं, कोई भी महिला आवेदक इस क्राइटेरिया में आती है और वो आवेदन करना चाहती है, तो आप जो है Csc पोर्टल के माध्यम से यहाँ पर आप जो है उसका आवेदन कर पाएंगे, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है कि जो आम VLE है इसमें registration नहीं कर सकता है, मतलब सभी VLE यहाँ पर registration नहीं कर पाएंगे। उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको जो है एलपीजी गैस का डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना होगा, ठीक है ना। अब डिस्ट्रीब्यूटरशिप आपको कैसे मिलेगा, तो उसके लिए आपको यहीं पर सिंपली प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आप जो है एलपीजी का डिस्ट्रीब्यूटरशिप ले लेते हैं तो आप कौन कौन से काम कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है एलपीजी आप जो है रिफिल रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मतलब जो खाली टंकी है उनको भरने के लिए आप जो है रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आप जो है अपने Csc सेंटर के माध्यम से लोगों को टंकी भी प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है उज्ज्वला के न्यू कनेक्शन के लिए आप जो है एप्लीकेशन कर सकते हैं, वो भी आप जो है अपने Csc सेंटर के माध्यम से ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। एलपीजी गैस डिस्ट्रीब्यूशन का काम आप जो है यहाँ पर कर सकते हैं और VLE का जो रिपोर्ट, यहाँ पर आपका जो भी रिपोर्ट है, जितना भी आपने काम किया है उसका रिपोर्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है, जैसे कि आप देख रहे हैं आपका फॉर्म इस तरह से आपको फिलअप मिलेगा, जिसमें कि कंप्लीटली इंफॉर्मेशन आपकी Csc आईडी से ले ली गई है। यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट करना है कि आप जो है किस एजेंसी का डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको इंडियन ऑयल भी मिलेगा, भारत गैस भी मिलता है और एचपी भी मिल जाता है। आपके नियरेस्ट में जो भी एजेंसी है आप पहले उस एजेंसी पर जाकर बात कर लीजिए, उसके बाद ही आप जो है उस एजेंसी को यहाँ पर सिलेक्ट करके यहाँ पर आप जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। अब दोस्तों इसके लिए आपको जो है एक एमयू भी साइन कराना होगा, मतलब जो भी आपके नियरेस्ट में जो भी गैस एजेंसी है उस पर जाकर आपको सबसे पहले तो एक एमयू बनवाना होगा। उस एमयू को आपको जो है यहाँ पर साइन कराना होगा। एक हज़ार रुपये का यहाँ पर आपको जो है एमयू लगता है, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है एक हज़ार रुपये का आपको जो है एमयू बनवाना होगा और वही एमयू जो है आपको यहाँ पर अपलोड भी करना होगा। अपलोड करने के बाद आप जो है यहाँ से सबमिट कर देंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है उसको सिलेक्ट कर लेंगे, डिस्ट्रीब्यूटर का नाम क्या है वो आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद एमयू को यहाँ पर आप जब सबमिट कर देंगे तो जो भी संबंधित एजेंसी का आपने डिस्ट्रीब्यूटरशिप लिया है उसका डिस्ट्रीब्यूटरशिप आपको मिल जाएगा। फिर आप जो है अपने Csc सेंटर के माध्यम से एलपीजी के तमाम तरह के काम कर पाएंगे। और यहाँ पर आपको जो है जैसे कि मान लीजिए अगर आप जो है उज्ज्वला के न्यू कनेक्शन के लिए किसी भी कस्टमर का एप्लीकेशन करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है प्रति registration का पचास रुपए कमीशन जो है दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है Csc की नई सर्विस का बेनिफिट ले सकते हैं, जिसमें कि आपको जो है एक एक्स्ट्रा इनकम अपने Csc सेंटर के माध्यम से मिलने वाली है। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।